हर हर महादेव एक पंडिजी ने ब्रिक्षों से संबंदिद प्रश्न किया है हमारे अपने ही लोग हैं तो उनका पूछना है कि भई हमने ऐसा सुना है कि कोई ब्रिक्ष की नीचे नहीं सोना चाहिए ऐसे कौन से ब्रिक्ष हैं जिनकी चाया ठीक नहीं होती है तो देखिए हमारे यहां शास्त्रों में ऐसे ऐसे ब्रिक्षों का भी वर्णन है जिन ब्रिक्षों की चाया पवित्र नहीं मानी गई है हर्थां उन ब्रिक्षों के नीचे बैठना सोना इत्यादी मना है जैसे कर्मनाशा नदी है ऐसी नदी है जिसका जो है उसका इसपर्ष नहीं किया जाता है कर्मनाशा नदी के जलका इसपर्ष नहीं किया जाता नदीया तो सब बड़ी पवित्र है पूजन तो उसका भी होगा पर उसमें श्नान करना उसको चूना मना इक इसी प्रकार से विर्क्ष भी है तो कुछ विरिक्ष निशिद्ध है यद्द भी विर्क्षों में भी ब्र से आपको मिलेगा सुनने को मुख्य बात यह हैं कुछ विर्च निशिद्ध हैं जिनका सपर्ष करना जिनकी चाया में बैटना मना किया गया है देखें एक ब्रिद्ध कौतम स्मृति के आठ निन्यानवे आठ में अध्याय के निन्यानवे इस लोग के रूप में वेका गय है इनकी चाया दूर से ही त्याग देनी चाहिए भिल्कूल इनके नीचे से निकलना नहीं चाहिए कौन से बिभीतक मानने बैड़ा यह तिरे पना में हर बहेडा और आमला यह तीन होते हैं तो इनमें जो बहीडा है इसका संस्कुर्त में नाम है बीभीतक तो विवीतक के विरक्ष के नीचे नहीं बैठना चाहिए उसकी छाया दूर से ही त्याग नेना चाहिए बिभीतक करंजानाम करंज माने होता है ये कंजी का पेड़ होता है बड़ी छाया उसकी गनी होती है लोगों उसको लगा रहे हैं उसके नीचे गरों में भी लगा रहे हैं अपने परिसर में लगा रहे हैं पर निशिद्र ध्यान देना करंजानाम चायाम दूरात वर जाए विवीतक जानी पहेडा और कंजी इनकी चाया में नहीं बैठना चाहिए दो तुझे हो गए और देखिए विवीतक और करंजी की चाया सदा परिवर्जित का नमाने दिन में रात में दूर सही त्याग देनी है कभी भी उसके पास नहीं कुछ वरिक्ष ऐसे हैं जिनकी चाया दिन में नहीं लेनी है रात में उसके नीचे आप बैठ सकते हैं क्योंको उसमें सपश्च लिकाज देवा ऐसा कौन सा वरिक्ष है ऐसा वरिक्ष है कपित्ध जैनि कैंथ जिसका फल जो है भगवान गणपती को बड़ा प्रसिद्ध ह है कपित्ध जम्बू भल चार भक्षणा कैंथ जिसको कहते हैं बेल जैसा फल होता है गोल कैंथ जिसको कहते हैं घटा होता है उसकी छाया में नहीं बैठना है दिन में ये लिकां लिकां जेख लीए गाँए आपको इसका बड़ा प्रमान दिया गया है लगुसंग के स्मर प्रति में यही स्लोक 164 स्लोक के रूप में और अत्रिस सहिता में 315 स्लोक के रूप में यह स्लोक दिया गया है क्या है इस लोक कि दिवा कपित्थ चाया सूरात्र उद्दिसमीशुचा धात्री फले सुशत्तम्या मलक्षमीन वसत्य सदा अगर कोई इन विर्क्ष के नीचे इसमें जी श्लोक में बताए हुए कारिकों करता है तो अलख्षमी बसते सदा उसके जा अलक्षमी यानि दरद्रा देवी डेरा डाल लेती हैं सदा बसते सदा बसने लगती हैं दरद्रा देवी क्या ओले दिवा कपित्थ चाया सू दिन में कैथों की चाया के नीचे कपित्थ की चाया के कैथ की बिर्च की चाया में जो रहता है दिवा तात्री की बात न शयनम संद्य योर दिने रजसुला इस्त्री गवना मेतन नरक कारणं उनरक में जाने का कारणं रात में दही नहीं खाना चाहिए स्वास्ति की दृष्टी से और धर्म की दृष्टी से दोनों से निशिद्ध है रात्र्व दद्य समीषुचाए और शमी विर्प्ष के पत्य फास्ति की यह खाना इत्याद करना तो निशिद्ध है ही वो समीव विर्प्ष के पत्तों को रात्री में दिवता पर नहीं चटाना चाहिए अधवा रात्रव शमी शुचा एक इसका ये दूसरा अर्स ये भी है कि दिवा कपित चाया शुरा समी शुचा जान देना दिन में कफित्र की चाया के नीचे नहीं बैट है और रात्री में शमी वर्च की चाया के नीचे नहीं बैट है जिसको राजस्तान में खेजड़ी कहते हैं कहीं कहीं जो है छोकुरा कहते हैं कहीं छेंकुर कहते हैं कहीं शमी कहते हैं जो उसी ये कही नाम है जिसमें काटे होते हैं जिसकी शमी शनी दिवता के निमित उसकी आती गिर्ती है हावन में यगी व्रिक्ष है। लेकिन उसकी छाया जो है राती में परवर जित करना। राती में उसकी छाया के नीचे नहीं बैटना चाहिए। रात्रव ददि समीशुचा दही को खाना और समी का सेवन छाया के रूप में करना या उसकी प्रिक्चोंक पत्तों को चड़ाना या उसकी फली इत्याद को खाना इत्याद यह सब लग जाएगा और धात्री फलेशुच सब्तम्या शप्तमी कहीं कहीं रविवार भी है शप्तमी और रविवार के दिन दोनव पक्षों की सब्तमी हर रविवार के दिन आमले का फल नहीं खाना चाहिए दात्री फलेशुच सब्तम्या अगर कोई ऐसा करता है तो अलक्षमी रवसते सदा उसके यह दरद्रा देवी सदा निवास करने लगती है इसलिए इन कामों को छोड़ देना चाहिए और देखिए कहीं बतलाया गया मरघट के ब्रवश के नीचे भी नहीं बैठना चाहिए जो नदी के किनारे बिलकुल नदी के किनारे आ गया हो कट रहा हो ऐसे ब्रवश की चाया भी बरजित करना पता नहीं कव गिर जाए इसलिए इस ब्रवश की चाया भी बरजित कर देन चाहिए तो बहुत सी ऐसी चाया है तो जहां हर जगह हर चाया में बैठ करके आनंद नहीं लेना है चाया भी शास्त्री यह यह देखिए किस चाया पर पैर नहीं रखना है यह भी बर्जित है गुरू की माता पिता की आदरनी की अगर कोई सूर की चाया उनकी शरीर की चाया पढ़ रही है तो उस पर पैर नहीं आना चाहिए यह भी शास्त्रों में बर्जित है उनकी चाया का उलंगन भी नहीं होना चाहिए तो चाया के भी नियम है क्या उनके साथ में कैसा बरताव होना चाहिए तो निशेदों का परिवर्जन करना यही मानवता है जो शास्त्र के अनुसार चलते हैं उन्हें ही मानव कहते हैं वो जो मति के अनुसार, मन-मानि दंग से चलते हैं उन्हें eigenlijk धुरानर कहते हैं तो हमनुस्य शरीर मिल गया है, इसा नहीं है कि हम मानभ बन गए शास्त्र कह देख तब हम मानभ है है, अरुताँ शास्त्रों की अनुसरsoft करेंगे तो उसमें मनुख्यत्वम, मुक्षत्वम, जितना मुक्षा जागरत होना, तो मुक्षा जागरत तब होगा पहले मनुख्यत्वम, मनुख्यता तो हो, तो मनुख्य नहीं है, तो कोन है, मनुख्य तो है, अन्ने था मनुख्य रूपेण मिरगास चरंती, यह अमरे शब्दका जो मनश के रूप में वो जो है पश्व है इसलिए शांस्त्रक्य अनुसरन जो करेगा वही मानव कहलाएगा इसलिए आपना गया यदिट कल्याण करना है तो शांस्त्रक्य बातों की उपैशन करके देरे देरे उन्हू बातों को और अपने जीवन में अनसरन करते रहना चाहिए, सुनते रहना चाहिए, तो यह तो अच्छा सा अधन मिल गया है, कोई बात सुनी, ध्यान नहीं रही, तो फिर भी आप निकाल करके दुवारा सुन सकते हैं, अपने इश्ट मित्रों को भेज सकते हैं, कोई ऐसी ऐसी बात है, जब इनकी छाया पर वर्जित है, तो ऐसे बिक्षों को अपने घर में लगाना वर्जित हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, आप बताएगे, क्योंका अब इनसी बिक्षों की घर में रहेगा, तो दिन रात में कभी रजगिए, तो वो तो रहेगी, परन्तु आब अगा झाल झाल